नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel wifi education पर। आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं वो है quadratic equation का पार्ट नंबर सेकंड। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जो equation आज लेने जा रहे हैं वो है अपने पास में two x square plus eight x plus eight equals to zero and second equation है three y square plus eight y plus five equals to zero. तो दोस्तों सब इससे पहले अपन सेशन स्टार्ट करें, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले उसे देखिए ताकि आपको कुछ भी समझने में प्रॉब्लम ना हो, आप कंफ्यूज ना हो कि हम क्या कैसे शॉर्ट ट्रिक अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे लास्ट सेशन में मैंने आपको बताया था कि ऐसा ऐसे equation है, इसमें एज हमें कंपेयर करना होता है एक्स और वाई की वैल्यूज़ को। ठीक है, तो इसमें अपन करते क्या है कि जो यहाँ वैल्यू दी हुई है एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो प्लस ये, इन दोनों का मल्टीपल मतलब एट इंटू टू जो हमें मिला सोलह। ठीक है, तो सोलह के हमें ऐसे फैक्टर करने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पे तो सोलह आना ही चाहिए, बट उनको जब अपन ऐड करते हैं तो हमें क्या मिल जाए एट। ठीक है, ये वैल्यू जो सिर्फ x का कोएफिशिएंट है वो। ठीक है, तो आपको पता होगा कि सोलह के जो फैक्टर हैं, जैसे अपन मान लीजिए इनके फैक्टर करते हैं तो फोर इंटू फोर, ठीक है, फोर इंटू फोर अपन फैक्टर किया तो अपने को मिल गया सोलह, और जबकि इनको ऐड करेंगे तो चार और चार कितने मिल जाएंगे हमें एट। ठीक है, तो अपना फैक्टर तो ये बन गया फोर और फोर, तो एक factor four, second four. Next मैंने आपको बताया था कि जो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है उससे हम डिवाइड करेंगे, मतलब यहाँ पे क्या है टू, तो इससे दोनों को टू से डिवाइड कर दीजिए, कर दिया डिवाइड। और ये जो फैक्टर है वो दोनों ही क्या है प्लस की वैल्यूज़ हैं, इसमें साइन साथ में लेके चलते हैं, मैंने आपको बताया था। ठीक है, तो ये जो वैल्यूज़ हैं, अब इसमें शॉर्ट ट्रिक ये होता है कि अब हमें x की जो वैल्यू मिली है वो सिर्फ हमें ये करना है कि जो इनके साइन है वो अपन चेंज करेंगे और कुछ नहीं करना अपने को। जैसे यहाँ प्लस है, प्लस फोर बाई टू, ठीक है, तो यहाँ अपन लिख देंगे माइनस फोर बाई टू। ठीक है, और सिमिलरली यहाँ पे भी सेम ही वैल्यू है तो ये भी ये आ जाएगी माइनस फोर बाई टू। इसको थोड़ा और सॉल्व करेंगे तो माइनस टू माइनस टू। ठीक है, ये अपने को मिल गई x की दो वैल्यूज। ठीक है, सेम अप्रोच हम इस equation में लगाएंगे। इस equation में कौन सी जो वैल्यू है, एक तो तीन अपने पास और एक फाइव है, ठीक है। तो इनको मल्टीप्लाई करेंगे, three into five equals to fifteen. अब पंद्रह के हमें ऐसे फैक्टर चाहिए जिनको गुना करने पर तो पंद्रह आना चाहिए, ठीक है, मल्टीप्लाई करने पर। और जब उनको ऐड कर रहे हैं अपन तो ऐड करने पर हमें क्या मिलना चाहिए, एट, ठीक है। तो हमें यही खुद ही फैक्टर मिल गया, देखिए तीन और पाँच, है ना। जब इनको मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमें पंद्रह मिल रहा है, जबकि इनको ऐड कर रहे हैं तो क्या मिल रहा है, एट मिल रहा है, ठीक है। तो अपन इसके फैक्टर लिखेंगे, एक वैल्यू थ्री होगी, नेक्स्ट वैल्यू अपने पास आ गई फाइव, ठीक है। और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, इन दोनों को ही अपन डिवाइड करेंगे किस चीज़ से, जो यहाँ ये स्क्वायर की वैल्यू है इसका कोएफिशिएंट, जैसे यहाँ y है तो वाई स्क्वायर की जो वैल्यू है कोएफिशिएंट क्या है, थ्री है, तो थ्री से इन दोनों को ही डिवाइड करेंगे, three divide divide by three. और साइन साथ में रखना है क्योंकि यहाँ प्लस का है तो दोनों जगह प्लस का लगा दिया अपन ने। अब देखिए दोस्तों y की वैल्यूज़ अपने को कितने आसानी से मिल गए, हमने कुछ नहीं हमें कुछ नहीं करना है यहाँ पे, सिर्फ जो साइन की है वो अपन चेंज कर देंगे। जैसे यहाँ प्लस का साइन है तो यहाँ आ जाएगा अपने पास माइनस, ठीक है, और तीन से तीन में डिवाइड करेंगे तो माइनस का वन, ठीक है, और यहाँ अपने पास वैल्यू आ जाएगी माइनस फाइव बाई थ्री। तो ये दोनों वैल्यू अपने को मिल गई y की। नाउ अब हमें क्या करना है, अब हमें इनको कंपेयर करना है। तो जैसे मैंने आपको लास्ट सेशन में भी बताया था कंपेयर करने का तरीका, एक बार फिर देख लेते हैं। सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए, ऊपर लिखेंगे अपन x, then नीचे लिखेंगे अपन y, ठीक है। सबसे पहले x की जो वैल्यूज़ है वो पुट करेंगे, तो x की वैल्यूज़ तो दोनों ही सेम ही है, तो एक जगह पुट कर दी। जैसे मानिए अपन ने यहाँ पुट किया माइनस टू, ये x की वैल्यू अपन ने पुट कर दी। नाउ अपने को अभी y की वैल्यू पुट करनी है, ठीक है, वो अपन नीचे पुट करेंगे। जैसे सबसे पहले वैल्यू अब माइनस वन, ठीक है, तो माइनस टू है उससे माइनस वन बड़ी वैल्यू है, तो उसे अपन किसे इस साइड पुट करेंगे। जैसे यहाँ अपन ने मान लीजिए यहाँ पुट कर दी माइनस वन, ठीक है। नेक्स्ट जो वैल्यू है y की वो अपने पास है माइनस फाइव बाई थ्री। देखो दोस्तों माइनस फाइव बाई थ्री आपको वैसे पूरा सोल्व करने की वैसे कोई ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा सा सोचिए कि जब यहाँ पे फाइव की जगह यहाँ मान लीजिए सिक्स होता, ठीक है, तो ये पूरा पूरी माइनस दो की वैल्यू बनने वाली थी, ठीक है, बट यहाँ फाइव है, इसका मतलब ये माइनस दो से तो कुछ कम है, मतलब माइनस वन पॉइंट समथिंग है, मतलब ये वैल्यू इन दोनों वैल्यूज़ के बीच में कहीं वरी करने वाली है। तो अपन यहाँ कहीं भी लिख देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ने पड़ने वाला है। यहाँ पे जैसे माइनस फाइव बाई थ्री अपन ने लिख दिया, ठीक है। तो अब आप इजीली देख सकते हैं, कोई कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं होगा। आप साफ साफ देख सकते हैं कि y की वैल्यू है वो x से छोटी है, तो अपन आंसर दे सकते हैं x is less than y, ये अपना आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट equation देखते हैं अपन यहाँ पे। नेक्स्ट है अपने पास equation है वो है two x square plus x minus one equals to zero and second है two y square minus three y plus one equals to zero, ठीक है। तो चलिए फिर से शुरू करते हैं। इसमें यहाँ वैल्यूज कौन सी है, दो और एक, ठीक है। तो इनको मल्टीप्लाई करते हैं, टू इंटू माइनस वन तो हमें मिला माइनस टू, ठीक है। तो अब दोस्तों हमें ऐसी दो संख्याएं चाहिए, ऐसे मतलब माइनस टू के ऐसे दो फैक्टर करने होंगे हमें कि उनको मल्टीप्लाई करने पे हमें माइनस टू मिल जाए, ठीक है। और ऐड करने पे क्या मिले, जब देखिए यहाँ x के साथ में कुछ नहीं है, इसका मतलब यहाँ क्या लिखा हुआ है, एक, ठीक है। तो उन दोनों वैल्यूज़ को जब ऐड करें अपन तो हमें प्लस का वन मिलना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे कौन से फैक्टर हो सकते हैं, आप खुद ही सोचिए। ऐसे फैक्टर हो सकते हैं जब मान लीजिए हम इसमें लिखें कि टू इंटू वन, ठीक है, टू इंटू वन और अपने को प्लस का चाहिए तो प्लस वन और ये माइनस वन, ठीक है। अब देखिए इनको मल्टीप्लाई कीजिए, प्लस टू और माइनस वन मल्टीप्लाई किया, हमें क्या मिला, माइनस टू, ठीक है। और जब अपन इसको ऐड करते हैं अपन, ठीक है, इन दोनों वैल्यूज़ को, तो हमें मिलेगा x, मतलब प्लस वन मिलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ऐसे ये अपने फैक्टर हो गए, ठीक है। तो फैक्टर क्या बने, प्लस का टू और माइनस का वन। अब इन दोनों वैल्यूज़ को अपन डिवाइड करेंगे किससे, जो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट होता है, ठीक है। वहाँ क्या है अभी हमने पास है यहाँ पे दो, तो दोनों को दो से अपन ने डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब जो x की वैल्यूज जो अपन निकल के आएंगे अपने पास, वो उनमें कुछ नहीं करना, सिर्फ साइन है वो अपन चेंज कर देंगे। जैसे यहाँ प्लस का साइन है तो ये वैल्यूज तो बन जाएगी माइनस, और दो को दो से डिवाइड करेंगे तो वन आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ माइनस का साइन है अपने पास, तो यहाँ अपन लिखेंगे plus, plus one by two. ये लीजिए, ये अपने पास आ गई x की वैल्यूज। नेक्स्ट जैसे इस equation की बात करें अपन यहाँ, तो इसमें अपने को चाहिए कि टू इंटू वन, टू ये रहा, वन ये, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, अपने पास आया प्लस का टू। अभी हम प्लस टू है उसके ऐसे फैक्टर करने अपने को कि उसको मल्टीप्लाई करने पे तो प्लस टू आना चाहिए, ठीक है। और जब उन वैल्यूज़ को दोनों को ऐड करें अपन, ठीक है, उनका सम करें तो वो वैल्यूज आ जानी चाहिए माइनस तीन। देखिए मैंने कहा था साइन छोड़ना नहीं है, साइन साथ में रहेगा, तो यहाँ वैल्यू है वो क्या है, माइनस तीन। तो अब हमें अभी ऐसी कोई वैल्यू चाहिए, ठीक है। तो देखिए टू के फैक्टर क्या करेंगे अपन, अपन करेंगे टू इंटू वन, ठीक है, और माइनस और माइनस। अब देखिए दोस्तों माइनस टू और माइनस वन, ठीक है, इनको मल्टीप्लाई किया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू से टू रहेगा तो प्लस के टू जो अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने को मिल जाएगा प्लस का टू, ठीक है। और नेक्स्ट जब इन दोनों वैल्यूज़ को अपन ऐड करेंगे तो minus two minus one add होके क्या बन जाएगा, माइनस थ्री, ठीक है। तो अपने को फैक्टर मिल गया, तो फैक्टर क्या है अपने पास, minus two and minus one. Next step क्या रहती है कि इन दोनों को ही एक्स स्क्वायर या जैसे इस equation में ये वाई स्क्वायर की equation, तो वाई स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है इससे डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो दो से इसे डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। Now Y की वैल्यूज क्या मिली, मैंने बताया था आपको सिर्फ क्या करना है, साइन चेंज कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे माइनस की वैल्यू है तो प्लस दो को दो से डिवाइड किया एक, और यहाँ भी माइनस है तो यहाँ भी प्लस हो जाएगा और वन बाई टू, ये लीजिए, ये अपने पास आ गई y की वैल्यू। Now अब अपने को क्या करना है, इन दोनों को कंपेयर करना है, ठीक है। कंपेयर करने के लिए मैंने आपको तरीका बताया, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, सिर्फ यही एक ही पैटर्न रखना है आपको। तो ऊपर x लिखेंगे, नीचे y लिखेंगे, x की वैल्यूज पुट करेंगे, जैसे यहाँ अपन ने पुट कर दी माइनस वन और ये प्लस वन बाई टू है तो वो थोड़ी इस साइड यहाँ पुट कर देंगे वन बाई टू, ठीक है। नाउ अपने को किसकी वैल्यू, y की वैल्यू है वो पुट करनी है, ठीक है। तो y की वैल्यू एक तो है प्लस का वन, ठीक है, प्लस का वन है वो कहाँ जाएगा, वन बाई टू से एक्स्ट्रा होगा तो थोड़ा सा और इधर कर लेते हैं, यहाँ अपन ने पुट कर दी प्लस वन, ठीक है। और y की जो नेक्स्ट वैल्यू है वो क्या है, प्लस वन बाई टू, वो तो सेम ही आ गई प्लस वन बाई टू, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों <clears throat> आप इजीली कंपेयर कर सकते हो कि एक वैल्यू तो है वो इक्वल है, ठीक है, और उसके बाद में x है वो छोटा है y से, ठीक है। तो अपना आंसर बन जाएगा x is less than equals to y, ये लीजिए, ये अपना हो गया आंसर। इसके बाद में दोस्तों अब, अब कुछ थोड़ी सी और शॉर्ट ट्रिक है इसके अलावा, वो उनसे देखेंगे कि वो कौन कौन सी शॉर्ट ट्रिक्स हो सकती हैं, ठीक है। उसके लिए मैं कुछ इक्वेशंस है वो जैसे लिख रहा हूँ, x square plus x minus twenty equals to zero. Next equation है y square minus y minus thirty equals to zero, ठीक है। एक तो इनको कंपेयर करेंगे अपन। नेक्स्ट जैसे x square plus x minus twenty equals to zero and then next है six y square plus y minus one equals to zero, ठीक है। तो दोस्तों इसमें रूल क्या होता है, इसमें ये होता है कि जो जब भी आपको नेक्स्ट जो कॉलम है, जैसे यहाँ यहाँ भी एक साइन है अपने पास और यहाँ भी एक साइन मिलने वाला है, ठीक है। तो एक सेकंड में, हाँ तो दोस्तों मतलब एक तो ये साइन रहा अपने पास, ठीक है, और एक ये रहा, ठीक है। आपको इनको देखना है, जैसे यहाँ ये साइन रहा और यहाँ पर ये साइन रहा, तो दोस्तों जब भी ऐसे हो कभी भी, ठीक है, तो आपको जो पहले वाला जो साइन है, मतलब ये वाला, ये चाहे कुछ भी रहे, प्लस रहे माइनस रहे, उससे फ़र्क नहीं पड़ने वाला। जब लेकिन ये जो आगे वाला साइन है, जब भी आपको दोनों वैल्यूज़ माइनस में दिखे ना, तो आपको कुछ नहीं करना, सीधा आंसर लिखना है सी एन डी, ठीक है, can not determine, या फिर सी सी की लैंग्वेज में तो एक्स इक्वल टू वाई और नो रिलेशन, ठीक है, नो रिलेशन। लेकिन ये ध्यान रखना ये निन्यानवे परसेंट अप्लाई होता है, हमेशा नहीं होता, ठीक है। तो वो थोड़ी सी रिस्क ज़रूर रहती है, बट निन्यानवे परसेंट he apply होता है और ये हमेशा सही होता है। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ साइन देखना है और आपका आंसर मिल जाएगा। मतलब आप विद इन सेकेंड भी नहीं लगने वाली आपको इसका आंसर देने के अंदर, ठीक है। अब जैसे एक क्वेश्चन है वो अपन करके भी देख लेते हैं, ऐसा कोई क्वेश्चन लेते हैं अपन नेक्स्ट। जैसे अपने पास क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन लेते हैं अपन, twelve x square minus two x minus four equals to zero, and next है अपने पास क्वेश्चन है y square minus y minus thirty equals to zero, ठीक है। तब देखो दोस्तों नेक्स्ट जो दोनों वैल्यूज़ हैं, जैसे यहाँ रहा, यहाँ पर हमें माइनस मिल रहा है और यहाँ भी माइनस मिल रहा है, इसका मतलब आंसर तो क्या आएगा, can not determine और नो रिलेशन वाला, ठीक है। बट चलिए थोड़ा सा इसको देख लेते हैं क्या क्या यही आ रहा है या कुछ और आ रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट equation है, इसमें अपने को वैल्यूज़ हैं वो क्या है, फोर और ट्वेल्व, ठीक है। तो फोर इंटू ट्वेल्व इनके फैक्टर करने हैं अपने को, और ऐसे फैक्टर होने चाहिए जिनका मल्टीप्लाई करने पर तो अपने को फोर इंटू ट्वेल्व मतलब फोर्टी एट आना चाहिए, और जब उनको ऐड करें अपन, ठीक है, तो माइनस का टू रहना चाहिए। तो इसके फैक्टर क्या बनेंगे अपने पास, सिक्स और एट, ठीक है, माइनस का एट और प्लस का सिक्स। अब देखिए इनको ऐड कीजिए, अपने को क्या मिल रहा है, माइनस का टू, और जब इनको मल्टीप्लाई कर रहे हैं अपन तो अपने को मिल रहा है माइनस का फोर्टी एट। ये भी अपने को फोर्टी एट माइनस का ही चाहिए था क्योंकि माइनस यहाँ पे फोर है, ठीक है, तो ये भी फोर्टी एट माइनस का चाहिए था। तो ये अपने पहले फैक्टर हैं वो तो बन गए प्लस का सिक्स और माइनस एट, और अब इनको डिवाइड करेंगे, जो इनका साथ में कोफिशिएंट है, मतलब यहाँ क्या है अपने पास ट्वेल्व, तो ट्वेल्व से इनको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो अपने जो x की वैल्यूज़ हैं वो आ गई यहाँ पे माइनस वन बाई टू, मैंने कहा था साइन चेंज करना आपको, ठीक है, और यहाँ जैसे माइनस है तो प्लस कर दो, ठीक है, तो टू बाई थ्री, ये दो वैल्यू आ गई अपने पास x की, ठीक है। अभी देखिए y की वैल्यूज़ हैं जो ये यहाँ से कंपेयर कर लेते हैं, ये तो इजी है, थर्टी है तो थर्टी के ऐसे फैक्टर चाहिए, उनको जो मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करने पे माइनस थर्टी आना चाहिए, और जब उनको ऐड करें अपन तो माइनस का वन आना चाहिए, क्योंकि y के साथ में कुछ नहीं है। तो अपन मान के मान रहे हैं अपने को पता है यहाँ क्या है, एक लिखा हुआ है, ठीक है।
तो सिक्स थर्टी के फैक्टर हो जाएंगे अपने पास, क्या मिलेगा सिक्स और फाइव, ठीक है। और ये माइनस का रखेंगे अपन, ये प्लस का रखेंगे, क्योंकि अपन जब इनको ऐड करेंगे तो देखो माइनस का वन अपने पास बच रहा है, और जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी आ गए, तो ये अपने फैक्टर आ गए, ठीक है। Now Y की वैल्यूज़ क्या रहने वाली हैं, इनको क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, किस सॉरी यहाँ एक्स का कोएफिशिएंट कुछ नहीं है, यहाँ इसका मतलब एक है, तो एक से डिवाइड करेंगे तो वैल्यूज तो चेंज होने से रही। तो वाई की वैल्यूज़ क्या आएंगी, साइन चेंज कर दीजिए बस, माइनस से तो प्लस हो गया और यहाँ प्लस था तो क्या माइनस फाइव हो गया, ठीक है। तो चलिए अब इनको फटाफट कंपेयर और करके देख लेते हैं कि अपना आंसर सही था, नो रिलेशन या नहीं था, ठीक है। तो सबसे पहले एक लाइन है वो ड्रॉ करते हैं, यहाँ एक्स लिखेंगे, यहाँ वाई लिखेंगे, ठीक है। तो एक्स की वैल्यूज है वो सबसे पहले पुट कर लेते हैं, जैसे यहाँ माइनस की वन बाई टू, ठीक है, और सेकंड वैल्यू है वो अपने पास प्लस की है टू बाई थ्री, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट y की वैल्यूज पुट करेंगे, ठीक है। y की एक वैल्यूज आ रही है सिक्स प्लस की, ठीक है, तो प्लस की सिक्स है, इसका मतलब टू बाई थ्री से ज़्यादा है, ठीक है, तो वो यहाँ कहीं आएगी, ठीक है, प्लस सिक्स आ गया। नेक्स्ट जो y की वैल्यू है वो क्या है, माइनस फाइव, इसका मतलब वो value minus one by two से भी पहले कहीं जाने वाली है, माइनस फाइव। तो देखो दोस्तों, मैंने आपको कल ही बताया था, इसमें एक सिंपल सा तरीका होता है, जब भी कोई दो वैल्यूज़ हैं, चाहे x की दो वैल्यू हो चाहे y की दो वैल्यूज हो, उनके बीच में किसी एक दूसरे की वैल्यू जब आ जाती है, जैसे यहाँ देखिए y की दोनों वैल्यूज़ हैं, एक ये रही और एक ये रही, और ये दोनों x की वैल्यू है वो इनके बीच में आ रही है, इसका मतलब नो रिलेशन, ठीक है, नो रिलेशन। यहाँ अपन कोई भी रिलेशन है वो स्टेबलिश नहीं कर पा रहे, तो इस वजह से यहाँ नो रिलेशन होगा, ठीक है। तो I hope आप समझ रहे हो कि क्या कहना चाह रहा था मैं। तो इसमें बस करना क्या है कि आपको बस ये चीज़ याद रखनी है कि जब शुरू में निशान प्लस हो, नेक्स्ट माइनस माइनस माइनस, ठीक है, एक फॉर्मेट ये बन सकता है, नेक्स्ट ये बन सकता है, सारे सब माइनस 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 में हो, ठीक है। इसके अलावा जैसे ये भी हो सकता है कि माइनस ऊपर हो, फिर नेक्स्ट प्लस हो, फिर प्लस हो, माइनस हो। तो इन सब चीज़ों में कॉमन यही है कि जो नेक्स्ट वैल्यू है वो माइनस रहनी चाहिए, बस आप तो ये ध्यान रखिए। पहले वाले प्लस हो चाहे माइनस हो, उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला। आप ये देखो कि नेक्स्ट यदि माइनस रखी हुई है तो क्या आंसर क्या आने वाला, नो रिलेशन, ठीक है। तो I hope आपको ये शॉर्ट ट्रिक अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे, वीडियो पसंद आए तो आप ज़रूर इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल है इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इसे जितना हो सकता है उतना इस चीज़ को शेयर कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.